सो फ्रेंड्स फाइनली हमको पता ही चल गया Fps कैसे शो होती है। मुझे काफ़ी टाइम से एक्चुअल में पता नहीं था। तो सबसे पहले ऊपर वर्जन चेकआउट कर लो, 2.0.65 है। आपको सिंपली जर्नल में जाना है। इंटरफेस इसका कुछ मैंने ऐसा सेट किया है। ग्राफिक में आप देख सकते हो एड्रीनो मेरा 650 है, मतलब कि Snapdragon 865, eight G B RAM है। तो इसकी सेटिंग कुछ ऐसी है। ऑडियो की सेटिंग आप चेकआउट कर लो। साथ ही साथ में कैसे 60fps मिलता है वो भी दिखा देता हूँ। मेन देख लो, यहाँ पे ओवरले पे हमको क्लिक करना है। Fps पहले शो नहीं होता था, यहाँ पे ही पूरा जो डिसेबल किया हुआ था मैंने काफ़ी टाइम से ध्यान नहीं दिया है। तो हमको यहाँ से जो भी इनेबल करना हो, समझो मैंने यहाँ पे ये, ये इनेबल किया है, कौन से left hand corner right hand corner में बॉटम में रखूँगा, सबसे नीचे जैसे आपको दिखा सकूँ। एक और ऑप्शन आता है, यहाँ पे हम फाउंट कलर जो चेंज कर पाते हैं। मैं यहाँ पे ग्रीन सेलेक्ट करूँगा। नीचे हमको कुछ नहीं करना है। समझो यहाँ पे फाउंट कलर हमको जो भी अच्छा डार्क पे कौन सा अच्छा लगेगा, यहाँ पे मैं ग्रीन को सिलेक्ट करता हूँ। डार्क को लाइट करने का ऑप्शन भी है। बस इतना ही करना है और कुछ नहीं। हमको यहाँ पे ज़्यादा ऑप्शन कुछ सिलेक्ट कर लिए हैं, यहाँ से मैं हटा देता हूँ। समझो हमको जो मेन Fps और रैम यूसेज है वही देखना है। यहाँ पे बाकी सब अनचेक करके मैं आपको दिखा देता हूँ। जो मैंने स्टार्टिंग में सेटिंग दिखाई थी वही स्टेबल है और 60fps मिलेगा अच्छे से। अभी से आपको जितना भी मैं टास्क दिखाऊंगा उसमें आपको Fps ज़रूर से शो दिखाऊंगा, क्योंकि पहले Vulkan में हमारा नहीं शो हो रहा था। मैंने दिखाया था ग्राफिक में मेरा Vulkan सेट किया है। यहाँ पे Fps देख लो, आगे आपको जूम आउट करके दिखा देता हूँ। 60fps प्लस मिलने वाला है। पहले कई सारे फ्रेंड्स को बिलीव नहीं था कि ये पीसी में तो यहाँ तो अलग खेल है, लेकिन यहाँ पे अभी आपको FPS भी नीचे शो हो गई। 60fps प्लस मिलने वाला है। एंड्रॉयड मेरा Snapdragon 865 है, एड्रीनो 650 भी दिखा दिया आप। साथ ही साथ में Cemu Emulator की बेस्ट सेटिंग है। सो मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में। Bye friends.